सुप्रभाद बच्चों, कैसे हैं आप सब? आशा है कि आप सब बहुत अच्छे होंगे और अपने घर के सुरक्षित होंगे आज आपकी पता है कौट कौन सी कक्षा है? आज आपकी कौन सी क्लास है? आज आपकी हिंदी की राइटिंग की क्लास है यानि सुलव सुलेक की तो साथ से पहले हमें क्या करना है हमें अपनी बुक को खोलना है बुक को ओपिन करेंगे और आज हम क्या सीखने वाले हैं चार अक्षर से बने शब्द तो चार अक्षर से बने शब्द आपने पहले भी करें हैं अपनी पिछली ख्लास में करें, करें यंदि की क्लास में करां है, आपने अपनी पिछली bar name, इप यह न आप इस अपने करा है को उसी का आज मै एक चुछत संग रिविजन करेंगें, ठीक है? तो चलिए, अब Özeng करते हैं? अब बताइए मैम के साथ जल्दी से हम क्या करेंगे? इन शब्दों का अभ्यास करेंगे. क्या करेंगे? इन शब्दों का अभ्यास करेंगे. यानि इन वर्ड्स को इन शब्दों की हम रीडिंग करेंगे. ठीक है? चलिए. पहला शब्द क्या है? अव सर्व. अव स सेकेंड इस अद्रत पिर कस्रत नेक्सिर कस्रत कस्रत मींज एक्सरसाइज एक्सरसाइज करते हो आप लो तब क्या है इसके बार बरतन है यह चारक्षर वाले शक्रत फिर पच्चपन गरदन गपशब गपशब क्या होता है बहुत सारी बाते करना पिर नटखट नटखट मीज शैतान जटपट जटपट मीज जल्दी जल्दी यह चारक्षर वाले शब्द अब यहाँ पे यह क्या है चारक्षर से बने वाख्य अभी तो हमने क्या पढ़े थे शब्द पढ़े थे अब हम क्या पढ़ेंगे वाख्य पढ़ेंगे तो चलिए बर्गद पर मत चड़्व बरगद पर ये क्या है बरगद का पेड़ तो बरगद पर मत चड़ नटखट मत बन नटखट देखो बच्चे खेल शैतानी कर रहें कि ने कर रहें तो नटखट मत बन कर्टव कर्टव मेंस स्टंट करते हैं ना कर्टव मत कर्व अकरम अचकन पहन अचकन अचकन अकरम आर ओ लेटर वर्ट यानी चार अक्षर से बने शब्द हैं अजगर मत पकड़ अजगर इस देश सांप आप देखा थे शबनम टमटम पर चड़ गर्टन मत पकड़ धरमस उधार रख पनघट पर जल भर फिर क्या है गड़बड मत कर फिर दशरत शरबर चक फिर बरतान इधार तो यह क्या होगा है यह हमारे चार अक्षरों से बने हुए शब्द और वाक्षिये अब हमें क्या करना है अब हमें क्या करना है सुलेख करना है तो चलिए अपनी बुक्स को ओपन करिए और ओपन करेंगे पेज नमबर 6 कौन सा पेज ओपन करेंगे पेज नमबर 6 और उपर हैडिंग लिखिये चार अक्षर से बने शब्द तो पहले हमें क्या करना है यहाँ पे ट्रेसिंग करनी है जैसे लास्ट टाइम नमबर कराईजी ना आप लोग को ट्रेसिंग दो अक्षर वाले शब्दों में उसी सेम तरीके से हमें क्या करना है हमें इसकी ट्रेसिंग करनी है और ट्रेसिंग करनी के बाद हम इसे क्या करेंगे राइट करेंगे तो पहले क्या है देखिए, पढ़िए और लिखिए तो पहले हमें इसे क्या करना है पहले हमें देखना है तो आप सब याँ देख सकतो, कितनी सारी फोटोस हैं, पिक्चर्स हैं, बढ़ेंगे नहीं बढ़ेंगे फिर आप इसे क्या करेंगे, पढ़ेंगे, तो चलिए, पढ़ें अप पॉसर, लेकिन अब आप कौन सी गास में आ गए अब आप UKG में हैं, तो अब आपको क्या करना है, अब आपको शब्दों को तोड़ तोड़ के नहीं पढ़ना है, कैसे पढ़ना है, पूरे एक ले में पढ़ना है, पूरे एक फ्लो में पढ़ना है, जैसे हम शब्दों को पढ़ते हैं तो आप पढ़िए आफ सर पन घट तम टम मरहम बरतन अब ये वाले भी हम पढ़ेंगे खट पट जट पट सर पट नट खट तीक है? अब हम इसे क्या करेंगे? अब आब इसे tracing करेंगे यानि क्या मिसे लिखेंगे? तो चलिए अब हम इसे लिखना शुरू करते हैं चलिए पहला शब्द मारे क्या है? क्या है? अफसर पहले हम से अफसर को trace करेंगे चलिए मैंके साथ यतना शुरू करिए अब जैसे ही यहाँ हमने ट्रेसिंग करी है रहा फिल्कु सेम ऐसी है अब हमे यहाँ पर दूसरी साइड पर लिखना है अब पन घट यहां यहां पर जैसे मैं आपे ट्रेसि कर रहा है वैसे ही आपको शेवक की छाहिए बचाख के प्राट अपको का निज ही अपन करनेक्र रिखाथेAss picture दूसरी आप में पन घर्रट क तम्र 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 नेक्स इस मर्हम मर्हम फिर बरतन जैसे हम यहां पर ट्रेसिंग करेंगे आपको क्या करना है ट्रेसिंग के साथ से साइड बाइ साइड लिखना भी है तो चलिए अब हम नेक्स पर आते हैं यह हमारा खट्टु पट्टु तो मैं यहां पर आपको एक करके बता देंगी कि आपको कैसी क्रेसिंग करना है बाकि आप अपने आप ही खुद करेंगे होंबक्ने तो अब यह पेज आप कंपेट करेंगे चलिए पेज टर्न किजिए और पेज नंबर 7 निकाले अब वहां तो हमने क्या करा था शब्द करेंगे यहां हमें क्या करना है वाक्य करने है तो पहला वाक्य हमारा क्या है गनपत तम तम पर चड़ कर चल तो हम इसे पहले ट्रेस करेंगे गरप्र गक्या हम ताम्ड़ कर ताम्ड़ कर तो ताम्ड़ शब्स तो आपकों तो 5 5 6 5 10 जैसे हमने यहां पर ट्रेस करा है ऐसी आपको ट्रेसिंग के साथ सब क्या करना है इसको लिखना भी है ठीक है चलिए अब है नेक्स्ट जो हमारा वाक के है वो है अकबर अचकान कहन कर चल तो फिर अगेर हमें यहां पर क्या करना है ट्रेसिंग करनी है और अब मैं ट्रेसिंग करेंगे कौन करेगा आप लोग ट्रेस करेंगे ठीक है तो अब आज हमने क्या क्या पढ़ा है आज हमने पढ़े हैं चार अक्षर पे पढ़ने वाले शब्द और वाकिये जिसमें हमने पेश नमर सिक्स और पेश नमर सेवन कम्प्रीट करा है पेश नमर सिक्स पे आपको क्या करना है चार अक्षर वाले शब्द पढ़ने हैं लिखने है और उसको समझने भी है और याद भी करना है और पेश्ट नमद सेवन प्रम्द है क्या करें? चार अक्षल से बने वाक्य करें हैं ठीक्या है? सब को समझ में आ गया? चलिए अब हम आपसे अलविदा लेते हैं और अगली कख्षा में आपसे मिलते हैं बाबाई टेक केर